Hello guys, welcome to MB Academy channel. आज हम Python की मदद से बड़ा ज़बरदस्त कोड करने जा रहे हैं, जो है एक Spelling Checker app, जिसके लिए हम दो मॉड्यूल्स को यूज़ करेंगे। एक है Tkinter फॉर GUI और टेक्स्ट ब्लोब, जो कि टेक्स्ट की रिप्रेजेंटेशन के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो ले जी, हम अपनी व्यू स्टूडियो की स्क्रीन पर आ चुके हैं। यहाँ पे हम एक फ़ाइल बना लेते हैं स्पेल डॉट पाई के नाम से, स्पेल डॉट पी वाई के नाम से, और यहाँ पे इसको सेव कर लेते हैं। अब यहाँ पे हम GUI के लिए इंपोर्ट करेंगे Tkinter को। इंपोर्ट Tkinter। Tkinter एक लाइब्रेरी है Python की जो GUI के लिए यूज़ होती है। और यहाँ से हम फ्रॉम Tkinter इंपोर्ट ऑल कर देंगे। यहाँ से आगे हम from text blob import text blob करेंगे। टेक्स्ट ब्लोब एक Python की लाइब्रेरी है जो कि यूज़ होती है टेक्स्ट के लिए, टेक्स्ट के कामों के लिए। यहाँ से हम इंपोर्ट टेक्स्ट ब्लोब कर लेंगे। ठीक हो गया जी यहाँ तक। यहाँ से आगे हम करेंगे रूट, एक उसका ऑब्जेक्ट बनाएंगे और इसको हम रूट में स्टोर करवा देंगे। यहाँ पे हम टाइटल रखते हैं रूट डॉट टाइटल के नाम से, क्योंकि हमने ऊपर एक ऑब्जेक्ट के लिए स्टोर करवा दिया, रूट में स्टोर करवा दिया, तो हर काम हम रूट के साथ ही करेंगे। यहाँ पे हम टाइटल में रख देते हैं एम बी Spelling Checker के नाम से कि हम ये टाइटल रख लेते हैं। और आगे हम करते हैं इसकी ज्योमेट्री को सेट करते हैं कि कितनी इसकी शेप होनी चाहिए। तो हम करते हैं रूट डॉट ज्योमेट्री, तो ये हम कर लेते हैं सेवन हंड्रेड क्रॉस फाइव हंड्रेड कर लेते हैं। ठीक हो गया जी। अब हम रूट डॉट कॉन्फ़िगरेशन करते हैं, उसका उसका जो बैकग्राउंड कलर है वो सिलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ से ब्लू कर लेते हैं जी। और यहाँ पे हम रूट डॉट मेन लूप को बंद कर लेते हैं, जो कि GUI की लाइब्रेरी को ख़त्म कर लेते हैं। एक दफ़ा इसको रन करके देखती हैं कि ये कैसा लग रहा है। हम्म, ये अभी एक एरर शो करवा रहा है। हाँ जी, हमने ये बैकग्राउंड कलर नहीं किया हुआ। और एक दफ़ा हम pip dot pip install text blob करेंगे, उसको लाइब्रेरी को इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो उसके लिए नीचे आते हैं, यहाँ पे हम टर्मिनल में आ गए। यहाँ पे हमने लिखा पिप इंस्टॉल टेक्स्ट ब्लॉब। जी हाँ, ये सारा कुछ करके इंस्टॉल कर देगा। जी हाँ, ये इंस्टॉल हो गया। अब ये काम करेगा और ये रन करेगा। और इसके पीछे ब्लू के पीछे बैकग्राउंड कर लेते हैं, background is equal to blue. ठीक हो गया जी। अब हम रन करके देखते हैं एक दफ़ा। जी हाँ, ये हमारी एक GUI की बैकग्राउंड आ गया है, एक स्पेस आ गई है, कैनवस आ गया है। इसको क्लियर किया और दोबारा से हम ऊपर आते हैं और अपनी GUI को सेट करते हैं कि GUI में हम क्या रखेंगे। सबसे पहले हम हेडिंग रखते हैं कि हेडिंग में क्या रखना है। हेडिंग में हम लेबल रखेंगे, लेबल में हम आगे रूट को कॉल करेंगे सबसे पहले, और फिर text is equal to spelling checker कर देंगे या एम बी Spelling Checker करते हैं यहाँ पे।
यहाँ पे M, M B spelling checker आ गया और इसका फ़ॉन्ट हम कर लेते हैं पोपिंस कर लेते हैं या एरियल करते हैं इसका फ़ॉन्ट। यहाँ तक हो गया, फ़ॉन्ट भी एरियल हो गया। और इसका साइज़ हम थर्टी रखेंगे, साइज़ को हमने थर्टी रख लिया और इसको बोल्ड कर लेते हैं, इस टेक्स्ट को बोल्ड कर लिया। अब बैकग्राउंड कलर को सेट करते हैं। बैकग्राउंड कलर हम यहाँ तो बिल्कुल वैसा ही रहने देते हैं, यहाँ हम बैकग्राउंड कलर को चेंज कर लेंगे। ये बैकग्राउंड कलर हम ब्लू कर लेते हैं और इसको डबल कॉलन में रख लेते हैं और जो उसका फोरग्राउंड कलर है, जो उसका टेक्स्ट का ऑब्वियस कलर होगा वो हम ग्रीन कर लेते हैं। फोरग्राउंड कलर हमारा हो गया है ग्रीन। ठीक है जी, इसको रन करते हैं, एक दफ़ा दिखाते हैं आपको। जी हाँ, हमने ये हेडिंग डॉट पैक करना है, इसको सबसे पहले पैक करना पड़ेगा रन, रन करने के लिए। हेडिंग डॉट पैक करेंगे और पैड वाई दे देंगे। पैड वाई में हम दो चीज़ें पास करवाएंगे, एक तो फिफ्टी देंगे पैड और एक ज़ीरो दे देंगे। ठीक है जी, इसको रन करके देखते हैं। ये एम बी Spelling Checker करते हैं, ये अभी अच्छा नहीं लग रहा तो इन ब्लू को बैकग्राउंड चेंज करके ग्रे कर देते हैं। अब देखते हैं, हाँ जी, ये पहले से ज़रा बेहतर लग रहा है। अब हम आगे चलते हैं और अपनी एक टेक्स्ट फील्ड बनाते हैं जहाँ पे हमने अपना टेक्स्ट को एंटर करना है। टेक्स्ट फील्ड बना ली हमने, वहाँ से एक एंट्री विजिट इस्तेमाल किया और सबसे पहले हम रूट को कॉल करते हैं और जस्टिफाई उसको सेंटर में कर देते हैं कि जो भी हम टेक्स्ट को एंटर करें वो सेंटर में आए। ये सेंटर में आ गया जी। अब इसकी विड्थ को सिलेक्ट करते हैं हम, विड्थ हम थर्टी रख लेते हैं। सेम ये उसी तरह ही है जो जो हमने सेलेक्ट करना है, लाइक कि हमने अगर विड्थ बनानी है या हमने पैटर्न बनाना है या हमने कोई हेडिंग बनानी है तो उसके लिए हम इस तरह से करेंगे। पहले कोई भी चीज़ को अब, अगर फॉर एग्जांपल अभी हम ये एंट्री कर रहे हैं, टेक्स्ट फील्ड बना रहे हैं, तो इसमें हम एंट्री इस्तेमाल करेंगे। इसके हमने फ़ॉन्ट पोपिन सेलेक्ट कर लिया और इसके साइज़ हम रख देते हैं ट्वेंटी फाइव। और बैकग्राउंड कलर क्योंकि हमने सर्च बार बनाना है तो बैकग्राउंड कलर हम इसका वाइट ही करेंगे और इसको टू का बॉर्डर दे देंगे। इसको हमने टू का बॉर्डर दे दिया। ठीक हो गया जी, यहाँ तक ठीक है। अब हम इसको भी पैक करते हैं, इसको भी आपको पैक करके मैं दिखाता हूँ ये कैसा लग रहा है। डॉट पैक किया और पैड वाई टेन का दे दिया। यहाँ पे हम पैडिंग दे देंगे वाई की तरफ से। दो तरह की पैडिंग होती है, एक वाइट पैडिंग होती है वाई एक्सिस की तरफ या एक्स एक्सिस की तरफ पैडिंग होती है। तो इसको हमने टेन की तरफ मतलब कि वाई की तरफ, वाई एक्सिस की तरफ टेन का पैड दे दिया।
अब हम टेक्स्ट फील्ड डॉट फोकस करते हैं। फोकस इसमें इसलिए इस्तेमाल होता है कि जब भी आप करेंगे तो वो डायरेक्ट आपको टेक्स्ट की एंट्री के लिए ले जाएगा, आपको कर्सर के ज़रिए उधर नहीं आना पड़ेगा कि आप फॉर एग्जांपल आप वहाँ पे आएँ और करें। इसको दोबारा चला के दिखाता हूँ मैं आपको। जी हाँ, ये देखें फॉर एग्जांपल ये बिल्कुल कहता है कि हम आते सारी टेक्स्ट एंटर करो। अगर मैं फोकस को रिमूव करता हूँ तो फिर आपको चला के दिखाता हूँ, तो वो देखें वहाँ पे हमें कर्सर को लेके जाना पड़ेगा, फिर बाद में जाके टेक्स्ट को एंटर करना पड़ेगा। इसलिए हमें फोकस को इस्तेमाल करना पड़ता है कि हमें कुछ भी ना करना पड़े और हम डायरेक्ट टेक्स्ट की एंट्री के लिए रेडी हो जाएं। ठीक हो गया जी। अब यहाँ पे हम एक बटन बनाते हैं, बटन बटन का एक वेरिएबल बना लिया, उसके इक्वल बटन कर दिया, उसके ज़रिए फिर से हम रूट को कॉल किया। टेक्स्ट हम इसमें सर्च करते हैं या चेक कर लेते हैं, बल्कि क्योंकि हमने इसमें चेक करना है, सर्च नहीं करना। यहाँ से हम फ़ॉन्ट इसका दे लेते हैं जी, टाइम्स न्यू रोमन दे देते हैं। सर्च का बटन हो जाएगा या टेक का एक बटन हो जाएगा। यहाँ पे हम फ़ॉन्ट इसको टाइम्स न्यू रोमन दे देते हैं। ठीक है जी, इसका साइज़ हम बीस रखते हैं, ट्वेंटी, और इसको हम बोल्ड कर लेते हैं। इसका फोरग्राउंड कलर जो है वो हम सेलेक्ट करते हैं वाइट, और इसका बैकग्राउंड कलर जो है वो हम सेलेक्ट कर लेते हैं रेड। यहाँ तक ठीक हो गया। नीचे आते हैं, बटन डॉट पैक करते हैं, बटन डॉट पैक किया और इसको एक दफ़ा रन करके देखते हैं। जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पे एक बटन बन चुका है। तो यहाँ तक तो हमारा ठीक हो गया काम। अब हम एक स्पेलिंग का नीचे कर लेते हैं जो कि हमें शो करवाएं नीचे कि आपका काम हो गया है या नहीं हुआ। अब लाइक हम कुछ भी उसमें पास करवा देंगे, अगर वो ठीक हुआ तो वो हमें वो एंटर करवा देगा, सामने शो करवा देगा। सबसे पहले तो हम इसमें रूट को कॉल करते हैं ना, फिर font is equal to Poppins, double colon में पोपिंस, और इसका साइज़ हम ट्वेंटी कर देते हैं। बैकग्राउंड कलर इसका हम ब्लू करते हैं और फोरग्राउंड कलर हम इसका ग्रीन कर लेते हैं। इस तरह का इसको ध्यान से रखना है कि ये बार बार आता है कि इसको हमने डबल कोलन में रखना है। ठीक है जी, यहाँ तक हो गया हमारा। और ये हमने ग्रे चेंज कर लिया क्योंकि वो पहले भी हमने ब्लू किया था तो वो अच्छा नहीं लग रहा था, इसलिए हम ग्रे कर लेते हैं। अब स्पेल डॉट प्लेस इसलिए यूज़ होता है कि हमने इस टेक्स्ट को कहाँ पे एंटर करना है, कहाँ पे हम प्लेस करेंगे। तो ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, अगर आप मैथ की नॉलेज रखते हैं तो आपको पता है कि एक्स एक्सिस से पॉजिटिव की तरफ थ्री फिफ्टी ऊपर और वाई की तरफ से ऊपर टू फिफ्टी नीचे। ठीक है, मतलब कि ये एक्स एक्सिस ए होता है हॉरिजॉन्टल होता है और वाई एक्सिस वर्टिकल होता है।
यहाँ पे हमने इज़ इक्वल टू नहीं लगाया हुआ था, अब करते हैं जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पे ये टेक्स्ट एंटर हो जाएगा, जहाँ पे ग्रे सी पट्टी बनी हुई है, चेक करेंगे तो ये कुछ भी हम एंटर करेंगे तो वहाँ से टेक्स्ट एंटर हो जाएगा। यहाँ तक हमारा ये हो गया है, ठीक है जी। तो लेकिन आगे हमने जो काम करना है, बेसिक हमारा काम है वो हम एक फ़ंक्शन बनाएंगे, ऊपर जाके डिफ़ाइन कर लिया हमने एक फ़ंक्शन, चेक के नाम से एक फ़ंक्शन बना लेंगे। यहाँ पे हम यहाँ पे हम वर्ड में स्टोर करवाते हैं टेक्स्ट फील्ड, जो हम जो भी उसमें एंटर करेगा वो गेट कर लेगा जी, ठीक है जी। और ए टेक्स्ट ब्लॉब जो हम वो एक लाइब्रेरी यूज़ करेंगे उसमें से पास करवा देंगे हम वर्ड को। तो यहाँ पे हमने कुछ भी बनाया, हम सी एक वेरिएबल वेरिएबल बना लेते हैं और टेक्स्ट ब्लॉब कॉल करते हैं और उसमें से पैरामीटर पास करवा देंगे वर्ड को, जो भी हम सर्च करेंगे, लाइक सिस्टम सर्च करेंगे, कंप्यूटर सर्च करेंगे तो उसमें से पास करवा देंगे। ठीक हो गया जी। एक राइट का वेरिएबल बनाते हैं और स्ट्रिंग उसमें कन्वर्ट करते हैं ए डॉट करेक्ट, ठीक है। करेक्ट एक इन बिल्ट Python लाइब्रेरी है जो कि अगर करेक्ट होगा तो वो यूज़ हो जाएगा, ठीक है जी। स्ट्रिंग टी डॉट करेक्ट कर देंगे हम, यहाँ तक हमारा ठीक हो गया जी। आगे हम करेक्ट स्पेलिंग के नाम से एक बनाते हैं, एक वेरिएबल बना लिया सी एस, उसका छोटा सा वो हमने रख लिया, लेबल बना लिया, रूट कर लिया पहले कॉल, और text is equal to correct text के नाम से एक बना लेते हैं हम, इसमें टेक्स्ट एंटर कर देते हैं कि जो भी है वो कॉल हो जाएगा, जब भी होगा ना तो ये कॉल हो जाएगा करेक्ट स्पेलिंग इज़। आगे हम फ़ॉन्ट करते हैं कि फ़ॉन्ट इसमें हो जाए हमारा, फ़ॉन्ट हम इसमें रखते हैं जी ओपन सी कर लेते हैं इसमें भी फ़ॉन्ट हम, फ़ॉन्ट हमारा ओपन सा हो गया जी। और इसका साइज़ जो है हम ट्वेंटी रख लेते हैं और इसका बैकग्राउंड कलर जो है वो हम रखते हैं ब्लू करते हैं और फोरग्राउंड कलर इसका सियान कर देते हैं। इसको डबल कॉलन में करना है जी आपने। इसको करने के लिए अगर आप भूल गए हैं तो इसको पूरे टेक्स्ट को सिलेक्ट करें और कोलन वाला बटन दबा दें तो वो खुद ब खुद दोनों तरफ लगा देता है। फोरग्राउंड कलर में आते हैं, यहाँ तक हमारा हो गया। अब इसको प्लेस करते हैं, कहाँ पे हमने प्लेस करना है जी, सी डॉट प्लेस करते हैं और हमने इसको बिल्कुल उसके पीछे प्लेस करना है जो हमारा एग्जैक्ट वर्ड आएगा। तो वो हमने पहले 350 सेलेक्ट किया था, ये हम 100 सेलेक्ट करेंगे, बाकी वाई एक्सिस वाला वही सेलेक्ट करेंगे कि उसके इक्वल सेलेक्ट करना है। तो ये वाई 250 करेंगे, लेकिन एक्स हमने 100 कर लिया है क्योंकि हम उसके पीछे करेंगे। अब स्पेल डॉट कॉन्फ़िगरेशन कर लेते हैं हम, तो ये हो जाएगा हमारा text is equal to right. जो भी हम टेक्स्ट आएगा तो वो अगर राइट होगा तो ये कॉल हो जाएगा, वो फंक्शन के ज़रिए दोबारा से कॉल हो जाएगा। हमने रन किया है, जी हाँ बिल्कुल ये हमारा जी सामने आ गया। अगर मैं ये सिस्टम की गलत स्पेलिंग करता हूँ तो ये चेक आ रहा है। अच्छा अभी नहीं आएगा क्योंकि हमने ये बटन को कमांड नहीं दी हुई। तो यहाँ पे हम कमांड देंगे बटन को C O double M E N D command देंगे क्योंकि हमने ये बटन बनाया है। तो यहाँ से हम इसको कमांड देंगे और फंक्शन का नाम राइट कर देंगे जो भी हमने फंक्शन बनाया है। तो command is equal to check कर देंगे क्योंकि हमने फंक्शन का नाम चेक किया हुआ है। अब ये चलेगा। जी हाँ हमने दोबारा रन किया प्रोग्राम। जी हाँ बिल्कुल ये चल चुका है। System C Y S T M किया हमने, चेक के ऊपर किया तो बिल्कुल ये हमारे सामने एक आ गया। एक और करके देख लेते हैं हम, कुछ और करके देखते हैं, दोबारा से रन करते हैं इसको। इस दफ़ा हम कंप्यूटर लग के देखते हैं, देखते हैं ये ठीक करता है कि नहीं। जी हाँ बिल्कुल इसने ठीक कर दिया है, बिल्कुल ठीक कर दिया है। हम अब कुछ का और करके देखते हैं। लेक किया और हाँ बिल्कुल लेक एक झील जो होती है वो बिल्कुल ठीक किया है, एल ए आई की ई किया है तो उसने लाइक कर दिया है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर ये आपको ट्यूटोरियल पसंद आया तो हमारी चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें।